Welcome to Chemistry Academy students. आज की वीडियो में Na2S4O6 का Oxidation Number हम लिखेंगे, ठीक है, कि इसमें सल्फर का Oxidation Number क्या है। यहाँ पे कंपाउंड स्क्रीन के ऊपर लिखा आपको नजर आ रहा है, जितना बड़ा जो कंपाउंड है इसमें हम लोगों ने बताना है कि सल्फर का Oxidation Number क्या है Na2S4O6 के अंदर। अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग लिखेंगे Na2S4O6 का स्ट्रक्चर। Na2 यहाँ पे देख सकते हैं, एक Na यहाँ पे लिखा है और उसके अलावा एक Na यहाँ पे लिखा है। उसके अलावा S कितने थे, फोर एस थे, तो हम लोग क्या करें, one two three and four S हो गए। उसके बाद ऑक्सीजन कितने थे, ऑक्सीजन थे हमारे पास सिक्स, ठीक है जी, one two three four five and six. तो आप देख सकते हैं ये जो मुकम्मल फार्मूला था उसको हम लोगों ने स्ट्रक्चर फॉर्म में लिख दिया। ये जो दो सल्फर एटम आपस में सिंगल बॉन्ड के जरिए अटैच हैं, इन दोनों का Oxidation Number जीरो है। इन दोनों का Oxidation Number क्या है, जीरो। अब ये वाला जो ऑक्सीजन ये माइनस टू है, ऊपर वाला ऑक्सीजन भी माइनस टू है, लेकिन ये वाला ऑक्सीजन जो है ये माइनस वन है, ये पारा ऑक्सी लिंकेज है। तो ये minus two minus two minus one कितना हो गया, माइनस फाइव हो गया। इसका मतलब ये जो सल्फर है ना, इसका फिर क्या होगा, प्लस फाइव होगा। इस सल्फर का Oxidation Number क्या आ गया, प्लस फाइव आ गया। तो इसी तरह इस ऑक्सीजन का माइनस टू, इस ऑक्सीजन का माइनस टू, इस ऑक्सीजन का माइनस वन, इन सारों को अगर आप ऐड करते हैं, ठीक है, तो क्या आ जाएगा, माइनस फाइव आ जाएगा। तो इसका मतलब इसको न्यूट्रल करने के लिए सल्फर का कितना होगा फिर प्लस फाइव, तो इसका ऑक्सीजन प्लस फाइव आ गया, टोटल आंसर जीरो आ गया। कहने का मतलब है कि इसके अंदर टोटल चार सल्फर एटम आ रहे हैं। ये जो दो सल्फर एटम है इनका तो हो गया जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट, इस सल्फर का और इस सल्फर का प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट होगा। वो किस तरह होगा कि ये दो नॉर्मल ऑक्साइड है, माइनस टू माइनस टू, ये माइनस वन है, तीनों ऑक्सीजन को मिलाकर माना माइनस फाइव, तो इसको न्यूट्रल करने के लिए सल्फर होगा प्लस फाइव। इसी तरह minus two minus one minus two, ये भी माइनस फाइव बना, इसको न्यूट्रल करने के लिए सल्फर का क्या होगा, प्लस फाइव। तो ये आज की वीडियो, उम्मीद है सारे बच्चों को वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़।